हेलो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाल बटन दबाकर जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से कोई वीडियो आपको जल्द मिले। तो ये बीपीएससी का सीरीज चल रहा है उन्नीस सौ बानवे से 2019 तक के बीच में। जितने भी प्राचीन इतिहास से क्वेश्चन थे हम लोग आज देख लेंगे पार्ट फोर। यहीं पर इस देखिए प्राचीन इतिहास का दी एंड हो जाएगा। टोटल पार्ट फोर पार्ट जो आया इसका चार आया, तो चौथा पार्ट है। और इसके बाद हम लाएंगे, ठीक है, जो है मध्यकालीन इतिहास जो आएगा, ठीक है। तो चलिए उसके बाद आधुनिक इतिहास चलेगा और उसके बाद जैसे जैसे और भी चल रहा है, उधर साइंस का चल रहा है बिहार दरोगा का, और बीएसएससी का जो है आपका पॉलिटी चल रहा है, राज्य व्यवस्था। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि एक लाइक मेरे लिए बहुत मोटिवेशन बन जाता है कि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाऊं। तो ये पहला क्वेश्चन है कि अशोक की ब्राह्मी अभिलेखों का सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। नेक्स्ट है कि अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? तो बृहद्रथ था, ठीक है। और ये 2011 के बीपीएससी में पूछा गया था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित है? तो R D Banerjee, K N Dikshit, M S Vats, ठीक है। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ ने, सारनाथ में। तो गौतम बुद्ध और जैन धर्म से, ठीक है, महावीर स्वामी से। तो बहुत क्वेश्चन आएगा, तो आपको टॉपिक वाइज पढ़ लेना चाहिए और मैं भी पढ़ाऊंगा अभी, ठीक है। और भी क्वेश्चन आएगा, बहुत क्वेश्चन आएगा, केवल चैनल पर बने रहिए। ऐसा पढ़ना है कि आपको क्वेश्चन वहीं से दिखे, ठीक है। इंडिका के लेखक कौन था? मेगास्थनीज। पढ़ने को तो लोग बहुत पढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि प्राचीन भारत का नेपोलियन किससे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को। और नेक्स्ट है कि हर्षवर्धन के शासनकाल के में किस चीनी यात्री ने भारत की यात्रा की थी? तो वेन सोंग ने। और इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है। नेक्स्ट है कि नालंदा के संस्थापक कौन थे? ठीक है, तो ये आपका नालंदा के विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो कुमारगुप्त थे। और इसको जो है ध्वस्त किया था बख्तियार खिलजी, जो कि मुसलमान थे, ठीक है। हड़प्पा कालीन ऐसा क्वेश्चन आया है इसलिए बोल रहा हूँ, किसी कम्युनिटी का नाम लेना लेना अच्छा नहीं है, लेकिन वो ऐसा क्वेश्चन आया था कि बख्तियार खिलजी क्या थे, राष्ट्रकूट शासन शासक थे या मुसलमान थे, ऐसे कुछ था ऑप्शन में, ठीक है। हड़प्पा कालीन स्थल से हल्का टेराकोटा प्राप्त हुआ कहाँ से? तो बनावली से। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कुल गाड़ी में कौन सी क्रिया संपन्न होती है? तो सोने की, सॉरी कुलगाड़ी है। तो यहाँ पर देखिए मिस प्रिंटिंग हो गया है। कुलगाड़ी में कौन सी क्रिया संपन्न होती है? तो सोने की खान है। और कलिंग नरेश खारवेल का संबंध था सातवाहन वंश से, तो इसका पीडीएफ में सुधार करके दे दिया जाएगा, ठीक है, कुलगाड़ी होगा। नेक्स्ट है कि चीनी यात्री सुंगयुन ने यात्रा की थी भारत की कब? तो 515 ईस्वी से 520 ईस्वी के बीच। नेक्स्ट है कि किस प्रकार की भूमि को अपहृत कहा जाता था? तो बिना ज्योति, देखिए यहाँ ज्योति लिखा गया है, ज्योति हुई भूमि, जंगली भूमि, ठीक है। तो इसको भी सुधार दिया जाएगा, ठीक है, पीडीएफ में आपको सुधार दिया जाएगा। बिना ज्योति हुई भूमि होगा, ज्योति यहाँ पर लिख दिया गया, ठीक है। अदोंतपुर पूर अदोंतपुर जो है शिक्षा केंद्र किस राज्य में स्थित है, अवस्थित है? तो बिहार में ही था। और कर्नाट वंश के संस्थापक कौन थे? तो नान्यदेव। और कर्नाट वंश के अंतिम शासक कौन थे? तो हरि सिंह थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, राजनीति रत्नाकर के लेखक कौन है? तो चंदेश्वर थे। और मेगास्थनीज किसका दूत था? तो सेल्यूकस निकेटर का। और सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? तो पकी हुई ईंट से बनी इमारत। नेक्स्ट है कि कौटिल्य का पुस्तक किसके सिद्धांत पर कार्य करती, किसके सिद्धांत पर थी? तो ये आपका अर्थशास्त्र। नेक्स्ट है कि मेगास्थनीज की पुस्तक इंडिका में मौर्य समाज के कितने विभागों में बांटा गया था? तो सेवन, ठीक है। प्रसिद्ध चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में यात्रा की थी? चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। और वेन सोंग जो किए थे हर्षवर्धन के शासनकाल में। नेक्स्ट है कि वह प्रथम मुस्लिम शासक जिसने शासन के सिद्धांत के राजाओं का ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत को प्रतिपादित किया था, कौन था? तो बलबन थे। और दक्षिण भारत के मंदिरों को आकर्षक द्वार कहलाता था, क्या कहलाता था? गोपुरम कहलाता था। नेक्स्ट है कि भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण के बाद पहली बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? तो राजगीर, राजगीर, राजगीर में, ठीक है, राजगिरी उस समय कहा जाता था। और वह कौन सा राजा था जिसने नालंदा में एक बौद्ध विहार की स्थापना तथा उसके रख रखाव हेतु अपने दूत द्वार, दूत द्वारा देवपाल से पांच गांव देने की प्रार्थना की थी? तो स्वर्ण भूमि का राजा पुत्र बालपुत्र देव था। और भारत में पशुपालन एवं कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ था? मेहरगढ़ से। और सुश्रुत किस काल के औषधि क्षेत्र के अपने कार्य के लिए जाने जाते हैं? तो गुप्त काल के। और प्राचीन भारत की खरोष्ठी लिपि किस प्रकार में लिखी जाती थी? तो दाहिने से बाएं, ठीक है। और मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर थी? तो जहांगीर के शासनकाल में। नेक्स्ट है कि कौन सी, कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? तो ताम्रलिप्ति बंदरगाह। तो ये रहा आपका एंड हो गया प्राचीन इतिहास का। 120 क्वेश्चन था, सभी टोटल एग्जाम जितना भी क्वेश्चन लिया गया था किस, ये आपका बीपीएससी उन्नीस सौ बानवे से 2019 के पैंसठवीं के एग्जाम तक लिया गया है, ठीक है। अब छठवीं के आने तो इसी हम यहाँ से ये सीख लेते हैं कि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट भी हुए हैं, जैसे बौद्ध धर्म और जैन धर्म से तो रिपीट बहुत बार हुए हैं, ठीक है। और भी क्वेश्चन आपको रिपीट हुए थे। तो किसी भी परीक्षा के लिए आपको जो है उसका प्रीवियस पेपर देखना और उसी के अनुसार तैयारी करना, यही आपका सफलता का राज होता है किसी के लिए, ठीक है। तो ये खत्म हो गया पार्ट फोर। तो वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए। अगला आएगा जो है मध्यकालीन भारत लेकर आएंगे और उसके बाद आधुनिक भारत चलेगा, उसके बाद उधर तो दूसरा टॉपिक चल ही रहा है। तो वीडियो चैनल पर बने रहे, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।